हलो दोस्तों बात अगर नौन मिच की हो तो मेरा फेवरेट मटन है और आज हम बनाने जा रहे हैं स्पेशल मटन करी जो की बहुत ही टेस्टी और इसे बनाना भी बहुत आसान है मैं हूँ आपका होस्ट गॉरफ और स्वागत आपका दा इंडियन किचन में तो चलिए फिर श यहां मैंने खड़े मसाले ले लिये हैं जिसमें जीरा, खड़ी धनिया, पत्थर का फूल, दस बारा काली मिर्च, तीन चार बड़ी इलाइची, छोटी इलाइची, आधा जाइफल, लॉंग तीन चार, थोड़ी जावित्री और दालचीनी इन सब खड़े मसालों को हम ग् पीस लिया है और इसका पेस बना लिया है, जिंजर गालिक पेस भी हमने घर में तयार कर लिया है, अब खूकर में यहां तेल डाल देते हैं, मैंने यहां एक छोटी कटोरी मस्टर्ड ओयल डाला है, अगर आप तेल कम खाते हों तो इसमें थोड़ा कम डाले, तेल गरम होने पे अब हम यहां कटी हुई प्यास डाल देते हैं और खड़ा लेसुन भी डाल देते हैं और इसे अच्छे से चला लेते हैं प्यास हलकी ब्राउन होने लगी है प्यास को हमें गोल्डन ब्राउन करना है इसे चलाते रहें 6-8 मिनिट बाद आपकी प्याज golden brown करकी हो जाएगी, अब इसमें हम डालते हैं ginger garlic paste और इसे अच्छे से mix कर लेते हैं, एक मिनिट तक इसे अच्छे से mix कर लें, अब खड़ा masala डाल लेते हैं, जो हमने grinder में पीसा था, और इसे अच्छे से mix कर लेते हैं, अब इसमें healthy डाल दे meat masala डाल लेते हैं, अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं, ताकि masala अच्छे से mix हो जाये, और इसे चला लेते हैं, अब इसमें नमक डाल देते हैं स्वाद्र नूसार, और इसे mix कर लेते हैं, मसाले को हमें भूजना है तो हम धक्कन लगा लेते हैं और बीच-बीच में इसे चलाते रहें 6-8 मिनिट बाद इसका हम धक्कन हटा लेते हैं यहां मसाला ओल छोड़ चुका है अब इसमें हम मटन डाल देते हैं अच्छे से मिक्स करके इसे 4-5 मिनिट भूल लेते हैं मीडियम फ्लेम पर ही इसे भूल है मटन ने अब पानी रिलिज करना स्टार्ट कर दिया है चार से पान्च मिनिट बाद अब इसे एक बार अच्छे से चला लेते हैं मैंने यहां डेड़ कॉफी का वाम वाटर एट किया है, अब इसे अच्छे से चला लेते हैं और कूकर बंद कर लेते हैं, हमें यहां तीन से चार सीटी लगवानी है, पहले सीटी के लिए हाई फ्लेम पे ही गैस रखे, अब गैस को लो फ्लेम करके दो सीटी और लगवा ले, जब कूकर का सारा प्रेशन निकल जाए, तब हम इसे खोल लेते हैं और इसे अच्छे से चला लेते हैं, तीन सीटी लगाने के बाद यह देखे आपका मटन अच्छे से पक चुका है, यह आराम से तूट जा रहा है, इसमें हरी धनिया डाल देते हैं अब, अब आपकी स्पेशल मटन करी तयार है, अगर यह रेश्पी आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कर ले, और चैनल पर अगर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन भी दबा लें, ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें, और कमेंट करके जरूर बताएं कि नेक्स्ट डेस्पी आप कौन सी देखना चाते हैं, ठैंक्स पर वचिंग आइस,